Hello friends, UPSC exam by Ravi YouTube channel में आपका स्वागत है। सो, आज हम करेंगे ancient history का लेक्चर नंबर 37 और चैप्टर नंबर 18 है। सो, यहाँ पे चैप्टर नंबर 18 जिस प्रकार से यहाँ पे मैं चैप्टर बना रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग है, यहाँ पे बुक के अकॉर्डिंग चैप्टर नंबर 18 नहीं है। ये क्लियर है कि यहाँ पे कुछ जो चैप्टर हैं बुक में वो मैंने दो तीन चैप्टर्स को एक चैप्टर में मर्ज किया हुआ है। सो, उस अकॉर्डिंग यहाँ पे मैं अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे लिखा है चैप्टर नंबर 18। अब तक मैं यहाँ पे टोटल 18 चैप्टर यहाँ पे बना चुका हूँ और लेक्चर नंबर 37 है ये। सो चैप्टर का नाम है यहाँ पे spread of civilization in the eastern India. अब यहाँ पे Eastern India के बारे में हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों इतना ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट है। अब जैसे कि हम यहाँ पे जो प्राचीन भारत, हम कंप्लीट भारत के बारे में हम देख रहे हैं जो इतिहास, अब इसमें से हमने नॉर्थ के बारे में भी देख लिया, साउथ के बारे में भी देख लिया, वेस्ट के बारे में भी देखा और नॉर्थ वेस्ट के बारे में कि किस प्रकार से यहाँ पे जो फॉरेनर रूलर्स उन्होंने आक्रमण किया भारत के ऊपर। अब यहाँ पे जो ईस्टर्न वाला हिस्सा यहाँ पे वो भी रहता है, उसके बारे में भी हम यहाँ पे नॉलेज देखेंगे कि क्या क्या यहाँ पे है। तो सो टॉपिक्स यहाँ पे जो कवर किए जाएंगे, sign of civilization, Orissa and eastern and southern Madhya Pradesh के बारे में, बंगाल, असम और फॉर्मेटिव फेज, ये सभी टॉपिक्स हम यहाँ पे कवर करेंगे। सो, चलिए सबसे पहले साइन ऑफ Civilization के बारे में हम देख लेते हैं। सो, यहाँ पे हम किसी भी सभ्यता को यानी किसी भी रीजन को हम सिविलाइज्ड कब बोलेंगे, जब यहाँ के लोग राइटिंग के बारे में जानते होंगे या उन्होंने एक इस प्रकार का सिस्टम यहाँ पे सेटअप किया हुआ जैसे कि यहाँ पे टैक्स को कलेक्ट किया हो और यहाँ पे लो एंड ऑर्डर व्यवस्था बना के रखी हो, सोशल क्लासेस यहाँ पे हो और भी यहाँ पे स्पेशलिस्ट यहाँ पे जैसे स्किल्स हो, जैसे प्रीस्टली यहाँ पे पुरोहित जो होते हैं, पंडित लोग ये, ये हो, यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव यहाँ पे सेंटर होना चाहिए या प्रोडक्शन फंक्शंस यहाँ पे होने चाहिए, तभी हम उस रीजन को क्या बोलेंगे, सिविलाइज्ड बोलेंगे। क्लियर है। अब यहाँ पे हमें इस प्रकार से जो रिटर्न रिकॉर्ड्स हैं वो नहीं पाए गए हैं। यहाँ पे जो ग्रेटर ग्रेटर पोर्शन आपको ईस्टर्न मध्य प्रदेश का देखने को मिलेगा और इसके जो साथ वाले हिस्से हो गए जैसे उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, बांग्लादेश, असम। सो ये जो मिड फोर्थ सेंचुरी एडी से पहले का जो समय है वहाँ पे हमें इस प्रकार के कोई रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं पाए गए हैं, तो इसके बाद हमें रिटर्न रिकॉर्ड्स देखने को मिलेंगे। क्लियर है, जो ये ईस्टर्न वाला हिस्सा है। तो फोर्थ सेंचुरी एडी की अगर हम बात कर रहे हैं तो ये जो टाइम पीरियड होगा ये मेनली ये 300 से लेके 399 तक का जो टाइम पीरियड होता है, तो इसे क्या बोला जाएगा, इसे फोर्थ सेंचुरी बोला जाएगा। ठीक है, सेंचुरी मतलब time period of 100 years. Clear है, तो ये 100 ईयर्स का टाइम पीरियड जिसे यहाँ पे बोला जाएगा फोर्थ सेंचुरी। तो यहाँ पे जो पीरियड है फोर्थ सेंचुरी से लेके सेवन्थ सेंचुरी के बीच का, अब यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या हुआ कि रूरल इकोनॉमी बहुत ज़्यादा एडवांस्ड लेवल की थी, स्टेट सिस्टम यहाँ पे फॉर्म हो चुका था और यहाँ पे सोशल क्लासेस देखने को मिली ईस्टर्न मध्य प्रदेश, उड़ीसा और यहाँ पे जो ईस्टर्न बंगाल वाला हिस्सा हो गया और यहाँ पे साउथ ईस्ट बंगाल और असम वाला ये जो हिस्सा है। क्लियर है। अब यहाँ पे ये जो सोशल क्लासेस है बहुत ज़्यादा इस एरिया में देखने को मिल रही थी। अगर नेक्स्ट टॉपिक की बात करें Orissa and eastern and southern MP के बारे में, सो कलिंगा, ये जो कोस्टल ओडिशा का यहाँ पे टाइम एरिया आपको देखने को मिलेगा महानदी के साउथ में, क्लियर है। सो कलिंगा यहाँ पे बहुत ज़्यादा फेमस है, जैसे कि हमने अशोका के बारे में देखा, उसके द्वारा यहाँ पे वॉर लड़ी गई थी। सो यहाँ का जो रूलर था उसका क्या नेम है ये आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है, क्लियर है। तो इसके बारे में हमने डिटेल में चर्चा करी थी कलिंगा वॉर के बारे में, क्लियर है। तो कलिंगा यहाँ पे अशोका के समय में यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे इंक्रीमेंट कर रहा था, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली थी कलिंगा में। सो, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग स्टेट यहाँ पे फाउंडेड हुई थी इस एरिया में फर्स्ट सेंचुरी बीसी में। और फर्स्ट और सेकंड सेंचुरी एडी की अगर बात करें तो यहाँ पे जो पोर्ट है उड़ीसा का, तो यहाँ पे जो ट्रेड है, ट्रेड यहाँ पे बहुत ज़्यादा किया जाता था, जैसे पर्ल जो मोती, हीरे मोती होते हैं, हाथी दांत जो होता है, ठीक है, और यहाँ पे जो मुसलिन जो होती है, मलमल का जो कपड़ा होता है बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है, क्लियर है। तो इनका व्यापार यहाँ पे किया जाता था। और यहाँ पे जो खुदाई की गई है शिशुपालगढ़ में, और यहाँ पे जो साइट है कलिंगा गरी और यहाँ पे खारवेला, यहाँ पे ये जो इंडिकेट करता है कि यहाँ पे जो व्यापार किया जाता था वो मेनली रोमन एम्पायर के साथ यहाँ पे किया जाता था। जब यहाँ पे एस्ट्रो आर्कियोलॉजिस्ट के द्वारा यहाँ पे जो एक्सकवेशन की गई है उसमें ये पाया गया। फोर्थ सेंचुरी में जो कौशल और महाकंतरा ये जो एरियाज है ये समुद्रगुप्त के द्वारा इसे कॉन्कर किया गया था, इसे जीता गया था। समुद्रगुप्त के बारे में हमने लास्ट टू लास्ट लेक्चर में यहाँ पे डिटेल में देखा था, नेपोलियन ऑफ india बोला जाता है, लेकिन हमने दोनों में डिफरेंस भी देखा था कि दोनों में एक्चुअल में क्या डिफरेंस है। In the real sense we can not say Samudragupta as a Napoleon of India, clear है। तो इसके बारे में हमने देखा था। और यहाँ पे जो नदर्न और वेस्टर्न ओडिशा का यहाँ पे एक पार्ट है वो भी इसके द्वारा यहाँ पे कवर किया गया था, क्लियर है। तो इसने यहाँ पे जहाँ पे भी जाता था ये विजयी होके आता था, समुद्रगुप्ता के बारे में हमने देखा था। सो, यहाँ पे जो इनके कॉन्टेम्पररीज थे, कॉन्टेम्पररीज मतलब समकालीन, मतलब इसी समय में जो अदर्स यहाँ पे जो थे, ठीक है, यहाँ पे नेबर्स हैं। अब जैसे कि यहाँ पे जो वशिष्ठाज, नालाज, मानस, ठीक है, ये देखने को मिलेंगे। वशिष्ठाज की अगर बात करें तो यहाँ पे जो आंध्रा का बॉर्डर एरिया वहाँ पे रहते थे, कलिंगा के साउथ में। नालास की अगर बात करें तो ये जो फॉरेस्ट एरिया है महाकंत्रा, तो यहाँ पे देखने को मिलेंगे। मानस की अगर बात की जाए तो ये जो कोस्टल एरिया यहाँ पे महानदी के पार यहाँ पे जो नॉर्थ वाला हिस्सा आ जाएगा वहां पे ये मानस रहा करते थे, क्लियर है, जो इनके नेबर्स थे। तो यहाँ पे ये जो हर यहाँ पे जो स्टेट है ये बहुत ज़्यादा डेवलप हो रही थी। यहाँ पे टैक्सेशन सिस्टम बहुत शानदार थे इनका, एडमिनिस्ट्रेशन सर्विसेज बहुत अच्छी प्रोवाइड किया करते थे, यहाँ पे मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन, ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिलता था।
सो नालाज और यहाँ पे जो मानस, यहाँ पे जो सिस्टम ऑफ क्वाइनेज यहाँ पे डेवलप इनके द्वारा किया गया था इस समय में। यहाँ पे हर एक जो किंगडम है, अब यहाँ पे वो ब्राह्मण्स का यहाँ पे फेवर किया करता था, जैसे जो लैंड ग्रांट्स इन्हें दी जाती थी, क्लियर है। सो मेनली यहाँ पे जो राजा होते थे उनके द्वारा यहाँ पे वैदिक जो सेक्रीफाइसेस यहाँ पे जो यज्ञ किए जाते थे। सो मेनली ये जो यज्ञ किए जाते थे ये स्पिरिचुअलिटी के लिए तो किए ही जाते थे, मतलब जो आध्यात्मिक योग्यता इसके लिए तो किए जाते थे, इसके साथ यहाँ पे पावर को इंक्रीज करना, प्रेस्टीज और लेजिटिमेसी के लिए भी यहाँ पे ये यज्ञ किए जाते थे। अब यहाँ पे जो राजा होते थे ये ब्राह्मण्स को यहाँ पे जो लैंड यहाँ पे दी जाती थी उसके पीछे यहाँ पे बहुत सारे कारण हैं। अब जैसे इनके द्वारा ये यज्ञ तो किए जाते थे, लेकिन साथ में अब जो ब्राह्मण्स के द्वारा यहाँ पे लोगों में इनकी जो प्रसिद्ध प्रशस्ति है यहाँ पे वो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे बताई जा सके लोगों के बीच में, ये ब्राह्मण्स ही कर सकते हैं कि जैसे उन्हें गॉड पुत्र का यहाँ पे दर्जा दिया जाता है, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा महान है, यहाँ पे इस प्रकार के ये जितनी भी प्रशस्ति हैं यहाँ पे ये ब्राह्मण्स के द्वारा की जाती थी। सो इसलिए यहाँ पे जो राजा होते थे वो अपनी वैल्यू को इंक्रीज करने के लिए, वो एक ये भी कारण है, ठीक है, बहुत सारे कारणों में से एक ये भी कारण है कि वो लैंड जो इन्हें ग्रांट में दिया करते थे, दान दक्षिणा में देते थे। सो गोल्ड मनी यहाँ पे जो इस्तेमाल की गई थी बहुत ज़्यादा बड़े लेवल के ऊपर की जाती थी, मतलब अगर यहाँ पे ज़मीन लेनी है बहुत बड़ा हिस्सा तो उसमें यहाँ पे गोल्ड का इस्तेमाल किया जाता था। सो इस प्रकार से यहाँ पे बड़े बड़े हिस्सों में जो ट्रांजेक्शन्स होती थी उसमें गोल्ड मनी का इस्तेमाल किया जाता था, क्लियर है। तो यहाँ पे मानस के द्वारा भी यहाँ पे कॉपर कॉइन्स को यहाँ पे इशू किया गया था। सो, बहुत सारी जो स्टेट्स हैं अब इनकी यहाँ पे जो इनकम यहाँ पे जो ये जनरेट होती है, ठीक है, यहाँ पे नया फिस्कल यूनिट इनके द्वारा बनाया गया रूरल एरिया से, वहाँ से इनकी इनकम यहाँ पे जनरेट होती थी, बहुत सारे जो स्टेट्स होती थी। और यहाँ पे जो मथारस यहाँ पे जो होते थे इनके द्वारा एक डिस्ट्रिक्ट क्रिएट की गई थी जिसे महिंदर बोग के नाम से जाना जाता है। सो यहाँ पे ये जो महिंद्र माउंटेन है, सो ये वाला जो एरिया कवर करता है जो मथारस के द्वारा यहाँ पे क्रिएट करा गया था। और यहाँ पे जो इनके ऊपर रूल किया गया था, यहाँ पे एक और डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे जिस प्रकार से यहाँ पे दंतवाया सॉरी दंत्या वागु बोग, सो ये यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट ये इनके द्वारा यहाँ पे रूल किया गया था, क्लियर है। सो मथारस यहाँ पे इनके द्वारा जो दान दक्षिणा यहाँ पे दी जाती थी उसे अग्राहर बोला जाता था। इसमें यहाँ पे जो लैंड हो गया, ठीक है, या जो पैसा वगैरह, सोने के सिक्के, ये सब कुछ यहाँ पे दिए जाते थे। इनकम यहाँ पे विलेजेस से यहाँ पे ये जो दी जाती थी यहाँ पे जो ब्राह्मण्स को, सो, एक तो रिलीजियस पर्पस के लिए, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ के लिए, तो इन सभी यहाँ पे एक्टिविटीज़ में सपोर्ट करने के लिए यहाँ पे इन्हें दिया जाता था। सो अंडर दी मथारस यहाँ पे मिड फिफ्थ सेंचुरी में जो लोग हैं, अब इन्होंने यहाँ पे जो एक नई प्रैक्टिस यहाँ पे शुरू कर दी थी, मतलब कि यहाँ पे जो ईयर है उसे बारह ल्यूनर मंथ्स में यहाँ पे डिवाइड कर दिया गया था। ठीक है, पहले यहाँ पे थ्री यहाँ पे पार्ट्स में डिवाइडेड था ये पोर्शन चार चार महीनों का, तो लेकिन इसे यहाँ पे ट्वेल्व मंथ में इनके द्वारा कर दिया गया था। सो कोस्टल ओडिशा की अगर बात की जाए तो यहाँ पे जो राइटिंग्स हैं अब वो यहाँ पे थर्ड सेंचुरी बीसी से यहाँ पे देखने को मिली। इंस्क्रिप्शंस में ही पाया गया कि यहाँ पे प्राकृत यहाँ पे लैंग्वेज जो इनके द्वारा लिखी जाती थी मिड फोर्थ सेंचुरी से हमें पता चलता है, इनके एविडेंसेस पाए गए हैं। और 350 एडी से ऑनवर्ड संस्कृत का यहाँ पे इस्तेमाल इन लोगों के द्वारा किया गया था। सो आर्ट ऑफ राइटिंग की बात करें या जो संस्कृत लैंग्वेज इनके द्वारा यूज़ की जाती थी, अब ये बहुत बड़ा जो हिस्सा है उड़ीसा का यहाँ पे इनके द्वारा इस्तेमाल किया जाता था। और यहाँ पे जो फाइनेस्ट संस्कृत वर्सेस यहाँ पे ये पाया गया है। सो वर्सेस यहाँ पे पुराण धर्मशास्त्र यहाँ पे देखने को मिले हैं, संस्कृत यहाँ पे चार्टर्स देखने को मिले हैं। ठीक है, चार्टर्स यहाँ पे जिस प्रकार से यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि मॉडर्न हिस्ट्री में भी जैसे कि ये जो ब्रिटिशर्स इनके द्वारा जो चार्टर्स यहाँ पे लागू किए जाते थे, ठीक है, तो उस इस प्रकार का यहाँ पे ये था, जैसे कि संविधान होता है, क्लियर है। तो किंग्स के द्वारा दावा किया जाता था कि यहाँ पे ये प्रिजर्वर्स हैं वर्ण सिस्टम के, मतलब कि ये यहाँ पे सुरक्षा प्रदान करेंगे यहाँ पे, क्लियर है, वर्ण सिस्टम को, तो ये अपने आप को दावा करते थे प्रिजर्वर्स। सो, इस चैनल के ऊपर आपको क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक की सभी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। साइंस सेवन से लेकर टेंथ तक की होगी। स्पोकन कोर्स की सभी वीडियोस आपको मिल जाएंगी इस चैनल के ऊपर। वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, चैनल के ऊपर जाके आप सभी की प्लेलिस्ट देख सकते हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पे टॉपिक की ओर मूव करते हैं, बंगाल के बारे में देख लेते हैं। सो इंस्क्रिप्शन यहाँ पे डेडिकेट करती हैं कि यहाँ पे जो सेटलमेंट्स है वो मेंटेन करती है यहाँ पे स्टोर हाउस। स्टोर हाउस में यहाँ पे जो क्वाइंस हो गया, फूड ग्रेन्स हो गया, सो यहाँ पे ये सब कुछ रखा जाता था। मेनली यहाँ पे जो रख रखाव का ये जो सिस्टम था ये मेनली बुद्धिस्ट मॉन्क्स के लिए था। अब यहाँ पे जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पे जगह जगह जाते हैं, भिक्षा लेते हैं, यहाँ पे उसी से अपना जीवन यापन करते हैं। लेकिन जो अमीर वर्ग के लोग हैं उनके पास इतना ज़्यादा यहाँ पे धन दौलत, यहाँ पे समृद्धि होती है कि वो अपना फ्यूचर यहाँ पे ईजिली यहाँ पे वो मेंटेन करके रख सकते हैं। अगर यहाँ पे फेमाइन वगैरह या अकाल की यहाँ पे सिचुएशन आ जाए तो उस कंडीशन में वो तो यहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो बुद्धिस्ट मॉन्क है सो इनके लिए भी यहाँ पे ये सारी व्यवस्था की जाती थी। सो यहाँ पे जो लोग थे इस एरिया में, अब वो प्राकृत लैंग्वेज को यहाँ पे वो जानते थे और यहाँ पे बुद्धिज़्म को भी फॉलो करते थे। सो जो इंस्क्रिप्शंस यहाँ पे नोआखली में जो पाई गई हैं साउथ ईस्ट बंगाल में, वो मेनली इंडिकेट करती हैं कि जो लोग हैं वो प्राकृत लैंग्वेज को तो जानते थे और यहाँ पे जो ब्राह्मी स्क्रिप्ट ये भी लिपि जो लिपि है ये पाई गई है, ये सेकंड सेंचुरी बीसी से इसका इस्तेमाल किया करते थे।
So middle of the fourth century यहाँ पे जो किंग है अब वो रूल किया करता था पोखरान ऑन दी दामोदर, ठीक है। यहाँ पे जो बैंकुअर यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, सो यहाँ से सो संस्कृत का यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था। यहाँ पे विष्णु के भगत थे वो, यहाँ पे जो जिनके द्वारा पूजा यहाँ पे की जाती थी उन्हें यहाँ पे जो दान दक्षिणा में विलेज भी दे दिया जाता था, ठीक है। लैंड यहाँ पे ग्रांट तो दी जाती थी, सोना चांदी दिया जाता था, इवन की विलेज भी दे दिया जाता था, क्लियर है। तो ये सब कुछ यहाँ पे देखने को मिला। सो जो एरिया गंगा और ब्रह्मपुत्रा के बीच में जो एरिया सिचुएटेड है आज के समय में ये जो बांग्लादेश में देखने को मिलेगा। सो यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा सेटल्ड एरिया था और यहाँ पे फेयरली संस्कृत एजुकेशन सेंटर होता था यहाँ पे देखने को मिला फिफ्थ और सिक्स्थ सेंचुरी में, क्लियर है। और यहाँ के जो लोकल वैसल प्रिंसेस थे, जागीरदार थे, उन्हें समंत महाराजास बोला जाता है, क्लियर है। समंत यहाँ जो हमने फ्यूडलिज्म के बारे में भी देखा था कि जैसे किंग होते हैं, किंग के अंडर में फ्यूडलिज्म, यहाँ पे फ्यूडल लॉर्ड्स होते हैं, उनका कार्य क्या होता है यहाँ पे, जैसे लोगों से टैक्स वसूल करना और यहाँ पे मिलिट्री वो अपनी यहाँ पे रखा करते थे, क्लियर है। राजा को एनुअली यहाँ पे ट्रिब्यूट दिया करते थे, तो वो राजा के अंडर यहाँ पे कार्य किया करते थे। सो, इनके द्वारा यहाँ पे खुद का एडमिनिस्ट्रेटिव अपरेटस होता था, मतलब कि औजार वगैरह जो बनाने होते थे वो इनके द्वारा खुद बनाए जाते थे और मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन व्यवस्था इनके द्वारा की जाती थी। इसमें horse, elephant, foot soldiers, boats, ये सब कुछ यहाँ पे इनके अंडर हुआ करते थे। सो, उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पे जो series of land sale documents पाए गए हैं ये मेनली जो पाए गए हैं ये कॉपर प्लेट्स में पाए गए हैं और ये जो पुंडरावर्धन भुक्ति सो यहाँ पे पाए गए हैं। सो ये मेनली जो कवर करते हैं एरिया नॉर्थ बंगाल का जो हिस्सा वो वाला हिस्सा कवर करते हैं। So most of the land यहाँ पे जो ट्रांजैक्शन यहाँ पे इंडिकेट करती है कि जो लैंड है वो परचेज की जाती थी गोल्ड कॉइन्स से। सो गोल्ड कॉइन्स को यहाँ पे दिनार बोला जाता था, क्लियर है। तो यहाँ पे जो लैंड सेल डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे इंडिकेट करते हैं कि यहाँ पे एग्जिस्टेंस जो यहाँ पे सोशल ग्रुप्स की थी और लोकल फंक्शनरीज यहाँ पे बहुत सारे लोगों के द्वारा काम यहाँ पे किए जाते थे या कारीगर थे वो लोग, और यहाँ पे जो एग्रीकल्चर थी वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे एक्सपेंडेड थी। सो लैंड यहाँ पे जो परचेज की जाती थी रिलीजियस एंडाउमेंट यहाँ पे डिस्क्राइब करती है कि फैलो, अनकल्टिवेटेड और अनटैक्स्ड यहाँ पे लैंड हुआ करती थी ये। सो फैलो लैंड मतलब जिसे कुछ समय के लिए यहाँ पे खाली छोड़ दिया जाता था कि उसमें जो न्यूट्रिएंट्स लेवल है वो इंक्रीज हो जाए, क्लियर है, कुछ समय के लिए यहाँ पे छोड़ा जाता था। सो, कितने समय के लिए इसे छोड़ा जाता है ये आप लोगों ने नीचे कमेंट सेक्शन में बताना है। क्लास प्लस टू की जो ज्योग्राफी है यहाँ पे फिफ्थ चैप्टर आई थिंक उसमें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया है। बहुत सारी यहाँ पे जो डेफिनेशंस है यहाँ पे फैलो लैंड क्या होता है, ठीक है, करंट फैलो लैंड, बहुत सारी यहाँ पे डेफिनेशन देखने को मिलेगी। जो यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा एरिया का यहाँ पे जो डेल्टाइक पोर्शन यहाँ पे बंगाल का जो हिस्सा है यहाँ पे इसे समता के नाम से यहाँ पे जाना जाता है। अब यहाँ पे जो किंगडम है यहाँ पे समताज या वंग, सो यहाँ के जो रूलर्स हैं उनके द्वारा यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में गोल्ड कॉइन्स यहाँ पे इशू किए गए थे।
Second half of the sixth century में। और यहाँ पे जो फिस्कल और एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट जिसे दंड भुक्ति के नाम से जाना जाता है, सो यहाँ पे ये जो बॉर्डर एरियाज है बंगाल और उड़ीसा यहाँ पे देखने को मिलेगा। अर्ली मेडिवियल टाइम्स में मोनेस्ट्रीज बहुत ज़्यादा इस्टेब्लिश की गई थी बिहार और नॉर्थ बंगाल में, और फिफ्थ और सेवन्थ सेंचुरी से ही इनके बीच में जो स्टेट्स हैं इनकी फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा देखने को मिली। कुछ यहाँ पे बहुत बड़ी स्टेट्स हुआ करती थी, कुछ यहाँ पे छोटी स्टेट्स हुआ करती थी, कुछ इंडिपेंडेंट हुआ करती थी और अदर यहाँ पे फ्यूडेटरी यहाँ पे हुआ करती थी, ठीक है, सामंतवाद जो अभी हमने यहाँ पे डिटेल में देखा। सो यहाँ पे सभी के पास यहाँ पे विक्ट्री कैंप या मिलिट्री कैंप यहाँ पे हुआ करते थे। अपनी इन्फेंट्री, पैदल सेना, घुड़सवार सेना, एलिफेंट्स, बोर्ड्स, ये सब कुछ ये रखा करते थे। क्लियर है। सो प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वीडियो को फाइंड आउट करने की जरूरत नहीं है, और अदर यहाँ पे जो पेजेस हैं इन्हें भी आप फॉलो कर सकते हैं। सो, यहाँ पे जो इनके खुद के फिस्कल और एडमिनिस्ट्रेटिव डिस्ट्रिक्ट्स यहाँ पे हुआ करते थे, साथ में इनका जो टैक्स कलेक्शन का सिस्टम होता था यहाँ पे, और यहाँ पे लो एंड ऑर्डर यहाँ पे मेंटेन करने की व्यवस्था भी बहुत ज़्यादा शानदार हुआ करती थी। सो अर्लियर स्टेज में यहाँ पे जो कम्युनिटी है इनके द्वारा जो लैंड डोनेट की जाती थी प्रीस्ट को, सो रिलीजियस सर्विसेज वो बदले में इन्हें प्रोवाइड किया करते थे। और यहाँ पे जो कम्युनिटी है अब ये टैक्स पे करा करते थे प्रिंसेस को, सो मेनली वो मिलिट्री पॉलिटिकल सर्विस इन्हें प्रोवाइड किया करते थे बदले में। और जो राजा है इसके पास यहाँ पे अधिकार हुआ करते थे टैक्सेस के, ठीक है, टैक्स वगैरह कलेक्ट करने के, और साथ में यहाँ पे जो वेस्ट और फैलो लैंड थी इसके ऊपर भी यहाँ पे अधिकार हुआ करते थे राजा के पास। एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शनरीज में यहाँ पे जो फंक्शनरीज हुआ करती थी इन सभी को यहाँ पे संस्कृत भाषा का यहाँ पे ज्ञान था, ऑफिशियल लैंग्वेज इनकी हुआ करती थी। और यहाँ पे ये फैमिलियर थे यहाँ पे पुराण और धर्मशास्त्र की टीचिंग्स में भी। क्लियर है। सो नेक्स्ट यहाँ पे असम के बारे में हम देख लेते हैं। सो, असम यहाँ पे कामरूपा, सो ये जो राजा थे ये जो एरिया इनके अंडर आया करता था ब्रह्मपुत्रा बेसिन का जो एरिया वो सारा आया करता था सेवन सेंचुरी में। सो कामरूपा किंग यहाँ पे इनके द्वारा वर्मन टाइटल यहाँ पे अडॉप्ट करा गया था। सेम सेंचुरी में समुद्र गुप्ता के द्वारा ट्रिब्यूट्स यहाँ पे देविका और राम जो कामरूपा यहाँ पे ये जो एरियाज है सो ये ट्रिब्यूट यहाँ पे रिसीव किया जाता था। सो हमने देखा था लास्ट यहाँ पे गुप्ता एम्पायर में यहाँ पे कि समुद्र गुप्ता के द्वारा यहाँ पे बहुत सारे एरियाज के ऊपर यहाँ पे विजय प्राप्त की गई थी। क्लियर है। तो क्षत्रियाज यहाँ पे अपनी पोजीशन को मजबूत करने के लिए यहाँ पे लैंड ग्रांट्स दिया करते थे ब्राह्मण्स को, ठीक है। इसके पीछे क्या कारण था वो अभी मैंने यहाँ पे लास्ट में एक्सप्लेन किया था। सेवन्थ सेंचुरी में भास्कर वर्मन यहाँ पे ये इमर्ज हुए हेड ऑफ द स्टेट जिन्हें बोला जाता है। सो ये कंट्रोल किया करते थे जो ब्रह्मपुत्रा बेसिन का जो एरिया हो गया और इसके आगे वाला जो हिस्सा हो गया, ये बहुत बड़े एरिया को ये यहाँ पे अपने इनके अंडर कंट्रोल में हुआ करता था, जिन्हें भास्कर वर्मन बोला जाता है। क्लियर है। सो बुद्धिज्म के अंडर भी यहाँ पे कुछ रीजन यहाँ पे इस समय में आते थे। चाइनीज ट्रैवलर यहाँ पे ह्यून सांग, सो इसने भी यहाँ पे इस स्टेट्स में विजिट किया था। तो अगर आपको नोट्स चाहिए तो यहाँ पे डिटेल्स कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, तो आप जाके देख सकते हैं। बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर आपको ये नोट्स मिल जाएंगे। फॉर्मेटिव फेज लास्ट टॉपिक की ओर मूव करते हैं। सो यहाँ पे जो फॉर्मेटिव फेज फोर्थ से लेके सेवन्थ सेंचुरी के बीच का एरिया आपको देखने को मिलेगा। सो इस पीरियड के अंडर यहाँ पे writing, Sanskrit learning, Vedic rituals, Brahmanical social classes, state यहाँ पे सिस्टम, ये बहुत ज़्यादा यहाँ पे स्प्रेड था। और साथ में ये जितना भी सिस्टम था ये ईस्टर्न मध्य प्रदेश, नॉर्थ उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और बांग्लादेश का हिस्सा हो जाएगा, असम यहाँ पे ही फैला हुआ था और यहाँ पे बहुत ज़्यादा डेवलप्ड भी था ये वाला जितना भी सिस्टम था। नॉर्थ बंगाल और जो नॉर्थ वेस्ट उड़ीसा हो गया ये गुप्ता अंडर के यहाँ पे एम्पायर के अंडर आता था इस समय में। बंगाल यहाँ पे इसमें जो न्यू स्टेट्स यहाँ पे बनी, ये फ्यूड जो फ्यूडलिज्म था इसके अंडर यहाँ पे देखने को मिली, जिनके द्वारा ये सारी कार्य व्यवस्था की जाती थी, टैक्स कलेक्शन की या मिलिट्री वगैरह जो इनके अंडर हुआ करती थी। क्लियर है। तो यहाँ पे रेगुलर टैक्सेस जो कलेक्ट किए जाते थे रूरल कम्युनिटी से, सो मेनली यहाँ पे प्रोफेशनल आर्मी से इनके द्वारा ये मेंटेन की जाती थी। सो जो टैक्स कलेक्शन का पैसा होता था यहाँ पे लोगों की देखभाल के लिए तो लगाया जाता था, उनकी वेलफेयर के लिए ऊपर लगाया जाता था, लेकिन साथ में यहाँ पे जो मिलिट्री इनके ऊपर यहाँ पे ये मेंटेन करके रखते थे इसके ऊपर भी लगाया जाता था। इसी समय में यहाँ पे लार्ज स्केल राइटिंग देखने को मिली, संस्कृत का इस्तेमाल, यहाँ पे वर्ण सोसाइटी फॉर्मेशन देखने को मिली और बुद्धिज़्म ग्रोथ और ब्राह्मणिज्म में यहाँ पे शैविज्म और वैष्णविज्म ये यहाँ पे देखने को मिला इस एरियाज में। सो, यहाँ पे जो फूड प्रोड्यूसिंग इकोनॉमी बहुत ज़्यादा एडवांस और डेवलप्ड हो चुकी थी और यहाँ पे जो आयरन प्लोशर इसका इस्तेमाल यहाँ पे, ठीक है, ये तो थाउजेंड ए बी सी से ही इसका इस्तेमाल किया जाने लग गया था आयरन प्लोशर। उसके बाद जो एग्रीकल्चर था वो बहुत ज़्यादा एडवांस होने लग गई थी। Wet paddy cultivation, transplantation, so इसका यहाँ पे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था। और यहाँ पे जो वैरायटी ऑफ क्राफ्ट्स इसकी भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा नॉलेज थी। नॉर्थ बंगाल में यहाँ पे high quality sugar cane produce किया जाता था। सो यहाँ पे सफिशिएंट एग्रीकल्चर प्रोडक्शन यहाँ पे थी कि यहाँ पे लोगों के लिए और गवर्नमेंट के लिए यहाँ पे ये काफ़ी थी। और बहुत सारे एरियाज़ यहाँ पे जो ट्राइबल चीफ्स हैं सो इनके द्वारा रूल किया जाता था और यहाँ पे ये सेटल्ड एरिया हुआ करते थे और यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोकप्रिय और लोक प्रसिद्ध हुआ करते थे ये।
सो, यहाँ पे जो लेड सॉइल, रेड सॉइल जो एरियाज है यहाँ पे वेस्ट बंगाल का, नॉर्थ उड़ीसा का एडजॉइनिंग जो इसके साथ के मध्य प्रदेश का जो एरिया हो गया, और यहाँ पे जो झारखंड, ठीक है, यहाँ पे मेनली डिफिकल्टीज देखने को मिलती थी कल्टीवेट और सेटल्ड में, क्लियर है। तो इसी के साथ चैप्टर यहाँ पे फिनिश होता है। सो आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। सो चैप्टर अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर देना। अपने आसपास सफाई रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे उगाएं, ग्रीन india की तरफ मूव करना यही हमारा लक्ष्य है। सो जय हिंद, have a fantastic day.